Welcome to SS defence academy friends. आज के इस वीडियो सेशंस में मैं आप सभी के साथ डिस्कस करने वाला हूं SSC constable GD का जो एग्जामिनेशंस 17 नवंबर 2021 को first shift, second shift and third shift में कंडक्ट हुआ है और इन तीनों शिफ्ट को मिलाकर जितने भी जीके जीएस के क्वेश्चंस बने हैं आज के इस वीडियो सेशंस में सभी क्वेश्चंस कराने वाला हूं। तो वीडियो को बिना स्किप किए फुल वॉच कीजिएगा। आने वाले शिफ्ट के लिए सभी क्वेश्चंस काफ़ी हेल्पफुल होगा। ये जितने भी आप स्क्रीन पे क्वेश्चन देख रहे हैं ये 100% रियल और ऑथेंटिक है। सभी क्वेश्चंस कैंडिडेट के द्वारा प्रोवाइड किया गया है। सभी क्वेश्चंस काफ़ी जांच करने के बाद ही नोट्स बनाया गया है। देख सकते हैं प्रॉपर ढंग से सभी क्वेश्चंस को। ये देखिए, ये तीनों शिफ्ट के मिक्स क्वेश्चंस है। लगभग तीनों शिफ्ट को मिलाकर हमें 40 जीके जीएस के क्वेश्चंस मिले हैं। फ्रेंड्स, वीडियो सेशंस एंड होने के बाद आप इसका पीडीएफ टेलीग्राम चैनल से जुड़कर डाउनलोड कर सकेंगे, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। और देखिए फ्रेंड्स, मैं इससे पहले 16 नवंबर 2021 को तीनों शिफ्ट को लगभग 70 क्वेश्चंस जीके जीएस का करा दिया हूँ। एक बार प्लेलिस्ट को देख लीजिएगा, उसमें आपको वीडियो मिल जाएगा और इसका पीडीएफ भी अपलोड कर दिया हूँ टेलीग्राम पर, देख सकते हैं। चलिए फ्रेंड, देरी न करते हुए सभी क्वेश्चंस को एक एक करके डिस्कस करते हैं। सबसे पहले हम लोग फर्स्ट शिफ्ट के क्वेश्चन देखेंगे, फिर सेकंड, फिर थर्ड। देखिए, फर्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, अनुच्छेद 32 किससे संबंधित है? तो ये संवैधानिक उपचारों के अधिकार से संबंधित है। क्वेश्चन सेकंड देखिए, निर्वाचन आयोग का मुख्यालय कहाँ है? तो ये है नई दिल्ली में। क्वेश्चन थर्ड देखिए, बंगाल का विभाजन कब हुआ था? तो ये 1905 में हुआ था बंगाल का विभाजन। क्वेश्चन फोर्थ देखिए, भारत के पहले निर्वाचन आयुक्त कौन थे? तो वो थे सुकुमार सेन। क्वेश्चन फाइव देखिए, CNG का फुल फॉर्म क्या होता है? तो कॉम्प्रेस्ड नेचुरल गैस होता है। क्वेश्चन सिक्स देखिए, श्रीलंका का पुराना नाम क्या है? तो सीलोन है। क्वेश्चन सेवन देखिए, दिल्ली को भारत की राजधानी कब बनाया गया था? तो ये 1911 में बनाया गया था। बहुत सारे कैंडिडेट बोल रहे थे कि ऑप्शंस में 1911 नहीं दिया होगा, तो 19 से यदि 12 भी दिया होगा तो वो भी सही है आंसर। 8 देखिए, बिहार विधानसभा चुनाव 2020 में कांग्रेस को कुल कितने सीटें मिली? तो 19 सीटें मिली। क्वेश्चन 9 देखिए, राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार का नया नाम क्या है? तो मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार है। क्वेश्चन देखिए 10, चंद्रशेखर आज़ाद ने किस पार्क में खुद को गोली मारा था? तो अल्फ्रेड पार्क में खुद को गोली मारे थे चंद्रशेखर आज़ाद। 11 देखिए, गोदावरी नदी की सहायक नदी कौन सी है? तो देखिए, हमें एग्जैक्ट ऑप्शंस नहीं मालूम चला कि आखिर ऑप्शंस क्या था, लेकिन सहायक नदी की बात करते हैं तो वर्धा, वेनगंगा, प्राणहिता, ये सभी क्या है, गोदावरी नदी की सहायक नदियाँ हैं। 12 देखिए, सबसे सशक्त परमाणु केंद्र कहाँ है? तो पोखरण राजस्थान में है। 13 देखिए, अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट खिलाड़ी बनने के लिए भारत में न्यूनतम उम्र कितना है? तो 15 वर्ष है अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट खिलाड़ी बनने के लिए। 14 देखिए, हाल ही में जारी रिपोर्ट के अनुसार चंद्रयान सेकेंड ने चंद्रमा के कितने चक्कर लगाए हैं? 9000 से अधिक बार लगाए हैं। 15 देखिए, बन्नरघट्टा जो नेशनल पार्क है कहाँ स्थित है? कर्नाटका में स्थित है। क्वेश्चन 16 देखिए, 2019-20 में कुल कितने लोगों को पद्म पुरस्कार दिया गया है? 119 लोगों को दिया गया है। क्वेश्चन 17 देखिए, व्हाट्सएप ने यूपीआई पेमेंट के लिए किसके साथ समझौता किया है? तो SBI से, HDFC bank से, ICICI bank से, एक्सिस बैंक से, जियो पेमेंट बैंक से, ये सब के साथ समझौता किया है व्हाट्सएप ने यूपीआई पेमेंट के लिए। 18 देखिए, इसरो का मुख्यालय कहाँ है? बेंगलुरु में स्थित है। क्वेश्चन 19 देखिए, भारतनाट्यम के जनक कौन है? तो भरत मुनि, जो के नाट्यशास्त्र पर आधारित है भरतनाट्यम। 20 देखिए, सीबीआई का कार्यकाल 2 वर्ष से बढ़ाकर कितने वर्ष कर दिया गया है? तो 5 वर्ष कर दिया गया है। 21 देखिए, टू लाइफ पुस्तक के लेखक कौन है? तो विक्रम सेठ है। क्वेश्चन देखिए 22, युनथांग घाटी कहाँ स्थित है? तो यह है सिक्किम में। क्वेश्चन 23 देखिए, पीलिया किसके कारण होता है? ये वायरस यानी विषाणु के द्वारा होता है। क्वेश्चन देखिए 25, नामदेफा नेशनल पार्क कहाँ स्थित है, किस राज्य में स्थित है? अरुणाचल प्रदेश में स्थित है। 25 देखिए, अमेजन के नए CEO कौन बनाए गए हैं? तो NDJC को बनाया गया है अमेजन के नए CEO। Question number 26 देखिए, सती प्रथा के खिलाफ सबसे पहले किसने कदम उठाया था? तो राजा राम मोहन राय ने उठाया था। क्वेश्चन देखिए 27, कुतुब मीनार की 5वीं मंजिल किसने बनवाया था? तो फिरोज शाह तुगलक ने बनवाया था। क्वेश्चन 28 देखिए, तो कुतुब मीनार स्थित लौह स्तंभ का निर्माण किसने कराया था? तो चंद्रगुप्त द्वितीय यानी विक्रमादित्य ने कराया था। 29 देखिए, हीमोग्लोबिन की कमी से कौन सा रोग होता है? तो एनीमिया यानी अरक्तता रोग हो जाता है। 30 देखिए, बिहार विधानसभा के अध्यक्ष कौन है? विजय कुमार सिन्हा है। 31 देखिए, अनुच्छेद 76 किससे संबंधित है? महान्यायवादी की नियुक्ति से संबंधित है। क्वेश्चन 32 देखिए, रत्नावली के रचनाकार कौन है? हर्षवर्धन है। 33 देखिए, हरेला त्यौहार कहाँ मनाया जाता है? तो उत्तराखंड में मनाया जाता है। क्वेश्चन देखिए 34, 2020 में विराट कोहली को कौन सा अवार्ड दिया गया था? तो ये दिया गया था Sir Garfield Sobers award ICC male cricket of the year के लिए। क्वेश्चन देखिए 35, नीरज चोपड़ा का संबंध किस जिले से है? पानीपत से है, जो हरियाणा में है। क्वेश्चन देखिए 36, द्वितीय सिकंदर किसे कहा जाता है? अलाउद्दीन खिलजी को कहा जाता है। 37 देखिए, बांग्लादेश पाकिस्तान से कब आज़ाद हुआ था? तो ये 26 मार्च 1971 को हुआ था। 38 देखिए, पानीपत का प्रथम युद्ध कब हुआ था? तो ये हुआ था 21 अप्रैल 1526 में, दूसरा 1556 में और तीसरा 1761 में। ये बार बार क्वेश्चन पूछा जा रहा है। 39 देखिए, 2020 IPL में ऑरेंज कैप किसे मिला है? तो KL Rahul को मिला है। क्वेश्चन देखिए 40, One nation one ration card कब स्टार्ट किया गया है? तो ये किया गया है 14 मई 2021 को। तो ये रहा SSC gd 17 नवंबर 2021 के ऑल शिफ्ट के GK GS के क्वेश्चन। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।